Hello guys, welcome back to a new video. तो Realme 12 Plus 5G का अंदर हमको इसका थर्ड अपडेट देखने को मिल चुका है। तो ये अपडेट मुझे एक दिन पहले ही रिसीव हुआ है। ये अपडेट की जो पूरी टेस्टिंग है वो मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। इस वीडियो के अंदर इस अपडेट का जो पूरा रिव्यू है वो आपके साथ में शेयर करूंगा। बाकी अपडेट का वर्जन 14.0.0.504 देखने को मिल जाता है। इस अपडेट के अंदर एयर जेस्चर जैसे फीचर्स को भी ऐड किया है, तो उसके बारे में बात करें कि इस फोन के अंदर प्रॉपरली वर्क करता है नहीं करता है, कैसा एक्सपीरियंस आपका रहने वाला है इस अपडेट के बाद में, इस अपडेट को इंस्टॉल करना चाहिए अपने फोन के अंदर फिर नहीं करना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो के अंदर कवर किया है। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर देना ताकि Realme 12 plus की आपको वीडियो हमेशा फ्यूचर में देखने को मिलती रहे। So let's begin. तो अपडेट आते ही सबसे पहले अपडेट के डिटेल्स चेकआउट किया तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो वर्जन मिलेगा वो 14.0.504 का मिल जाएगा और ई एक्स जीरो वन का बेसिकली जो अपडेट है वो हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिला है। अपडेट का साइज आपको लगभग यहाँ पर साढ़े चार सौ एम बी तक मिल जाएगा। चेंज लॉग के बारे में बात करें तो इस बार चेंज लॉग की लिस्ट फिर से आपको लंबी देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले optimize system stability and performance, और यहाँ पर फाइनली आपको Realme 12 Plus 5G device के अंदर एयर जेस्चर का सपोर्ट देखने को मिल गया है। कैसे काम करता है, काम करता है या फिर नहीं करता है, सब कुछ आने वाले आगे वीडियो के आपके साथ में शेयर किया जाएगा। फिंगरप्रिंट्स के अंदर भी कुछ बग्स हमको देखने को मिल रहे थे, जो कि इस तरीके के ब्लैक स्क्रीन पे हमको फिंगरप्रिंट यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा था। कुछ सिनेरियोज के अंदर उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। कैमरे के अंदर भी काफ़ी कुछ मेंशन है, जैसे कि ब्राइटनेस को ऑप्टिमाइज करना, कलर कास्ट का प्रॉब्लम जो था वो फ्रंट कैमरे के लिए ऑप्टिमाइज कर देंगे, और भी बहुत कुछ है वो जो कि हम आगे वीडियो के अंदर पूरा डिटेल के अंदर बात करेंगे। और फाइनली नेटवर्क इशू भी आपको देखने को मिल रहा था Realme 12 Plus 5G के अंदर, उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया है। चेंजेस के बारे में बात करें कि इस अपडेट के बाद में अपने फ़ोन के अंदर आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, तो आपको यहाँ पर एक गैलरी का जो एक नया वर्जन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिला है, जिसके अंदर कुछ नए फीचर्स भी ऐड करे गए हैं जो कि आपको अभी बताता हूँ। तो अगर आप कुछ इस तरीके से फोटो को वॉच करते हो तो पहले आपको ये नीचे की जो बार है वो कुछ इस तरीके से देखने को नहीं मिल रही थी, अभी आपको एक बार ऐड कर दिया गया है और जहाँ से आप डायरेक्टली यहाँ पर फोटोज़ को शिफ्ट कर सकते हो और आपको एक बहुत ही बढ़िया एनिमेशन ये जो है प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट चेंज के बारे में बात करें, फाइनली इस फोन के अंदर एयर जेस्चर का सपोर्ट भी हमको देखने को मिल चुका है, जो कि हमको Realme Narzo 70 Pro के अंदर देखने को मिला था। एनेबल करने के लिए आपने सबसे पहले सेटिंग के अंदर जाना है, एडिशनल सेटिंग, फिर एक्सेसिबिलिटी, फिर डाउनलोड ऐप्स के अंदर आपको यहाँ पर एयर जेस्चर देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले इसको यहाँ से ऑन करना है। अब आपने अपने फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर स्पेशल फीचर्स के अंदर चले जाओगे तो आपको यहाँ पर एक स्मार्ट सेंसिंग का एक नया फीचर्स देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर से आपको एयर जेस्चर को आपने ऑन कर देना है। अब यहाँ पर जो थर्ड पार्टी ऐप से सपोर्टेड है, जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक। मैं अगर आपको इंस्टाग्राम पे इसका जो है ट्रायल बताऊँ तो देखो भाई, जितना मैंने इसको देखा है ये काम नहीं करता है। मतलब इन्होंने एक फीचर तो प्रोवाइड कर दिया है, बट अगर आप देखेंगे सबसे पहले अपने कोई भी किसी अपना जो पाम है उसको इस तरीके से होल्ड करना होता है तो देखेंगे कुछ इस तरीके से आइकन आ चुका है। तो आपको अगर ऐसे नीचे करोगे तो वीडियो नहीं नीचे जाना होता है, बट ये वीडियो नीचे ही नहीं जाता है। मैं बहुत अलग अलग एंगल में इसको कर चुका हूँ और अलग अलग मैंने जो है यहाँ पर ड्यूरेशन भी रखा है, बट ये जो है काम मेरे से नहीं कर रहा है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ इंस्टाग्राम पे, मैंने फेसबुक यूट्यूब पर भी ट्राई किया तो भी मुझे ये सेम प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो अगर आपको मैं इसका एक चीज़ बताऊँ कि अगर मैं इसके अंदर जाता हूँ और फिर यहाँ पर मैं जाऊँगा लर्न जेस्चर्स के अंदर, तो यहाँ पर देखेंगे ये, ये बताता है कि आपको जेस्चर को कैसे यूज़ करना है। तो देखो अब ये बोल रहा है कि आपके हैंड को कुछ इस तरीके से नीचे करना है। अब मैं देखो इस तरीके से करूँगा तब भी ये सपोर्ट नहीं लेगा, अगर मैं पूरा करूँ तब भी सपोर्ट नहीं ले रहा है। और मैं अलग अलग साइजेस अलग अलग ड्यूरेशन को रख के ऐसा कर रहा हूँ, बट फिर भी ये काम नहीं कर रहा है। तो मेरे हिसाब से ये जो है चीज़ वर्थ it नहीं है। ये सिर्फ Realme Narzo 70 Pro के अंदर प्रॉपरली सपोर्ट मिला है, इस फोन के अंदर प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। आपके फ़ोन में कर रहा है नहीं कर रहा है, या फिर मैं कुछ करने के अंदर इसको कुछ गलती कर रहा हूँ, वो आप कमेंट सेक्शन में बता देना। अब जो पिछला अपडेट हमको देखने को मिला था उसके अंदर अगर आप स्क्रीन कुछ इस तरीके से लॉक करते हो तो कई सिनेरियोज के अंदर जो इस तरीके का फिंगरप्रिंट है वो हमको देखने को नहीं मिल रहा था, उसको realme ने यहाँ पर फिक्स कर दिया है। दोस्तों इस अपडेट के बाद में जो यूआई परफॉर्मेंस है उसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया स्पीड देखने को मिल जाएगी। आपका जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है वो बहुत ही बढ़िया वर्क करता है, कोई भी इशूज़ आपको रिफ्रेश रेट के अंदर नहीं मिलेगा। Realme 12 Plus 5G की इस अपडेट के बाद में जो रैम मैनेजमेंट के हाल है वो आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगी, बिकॉज आपको एट जी बी में से लगभग तीन जी बी तक तो हमेशा फ्री देखने को मिल जाएगा सब कुछ क्लियर करने के बाद में। और बैकग्राउंड के अंदर जो ऐप मैनेजिंग है वो आपको इस अपडेट के बाद में बढ़िया मिलता है। चलो बायोमेट्रिक्स के बारे में बात करेंगे कि आपको जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जो फेस अनलॉक है वो किस तरीके का काम करता है। तो फिंगरप्रिंट आपको बहुत ही बढ़िया वर्क करेगा, कोई भी ऑथेंटिफिकेशन की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। स्पीड भी आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर बढ़िया मिलता है। फेस अनलॉक की बात करेंगे तो देखेंगे मैंने टैप किया और ओपन होगा, बहुत ही जल्दी अनलॉक होता है, सिर्फ हल्की सी लॉक स्क्रीन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब दोस्तों बात करेंगे कैमरे की। जैसे कि आपको चेन लॉक के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली कि हमने ये फिक्स किया है वो फिक्स किया है। तो अगर प्रॉपरली बात करा जाए तो मैंने कुछ सैम्पल्स को क्लिक किया है अपडेट के बाद में, नॉर्मल के अंदर और पोर्ट्रेट के अंदर अगर आप दोनों के अंदर देखोगे सैम्पल्स को तो आपको यहाँ पर अभी भी स्किन टोन का इशू देखने को मिलेगा। हालांकि चेन लॉक के अंदर आपको मेंशन था कि यहाँ पर स्किन टोन को यहाँ पर अपडेट किया है। अब एक टाइम पर मैं मान लेता हूँ कि अल्ट्रा वाइड के अंदर वगैरह के अंदर थोड़ी सी क्वालिटी लो देखने को मिली थी पिछले अपडेट में, उसको यहाँ पर इंप्रूव तो किया है, लेकिन स्किन टोन को अभी भी इनको एडिट करने की और भी ज़रूरत है, और भी ज़्यादा ऑप्टिमाइज की ज़रूरत है, बिकॉज यहाँ पर सैचुरेशन इनके फोटोज़ के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इनफैक्ट टू एक्स के पोर्ट्रेट में भी अगर आप देखो तो आपको पहले से ज़्यादा सैचुरेशन देखने को मिल रहा है। तो हाँ, क्वालिटी तो यहाँ पर हल्की सी इंप्रूव करी गई है, लेकिन यहाँ पर जो सैचुरेशन है वो आपको इस अपडेट के बाद में ज़्यादा मिलेगा। फ्रंट कैमरे में भी आपको सैंपल ठीक ठाक से देखने को मिल जाएगा, नॉर्मल और पोर्ट्रेट दोनों हमने साथ में लिया था, बढ़िया क्वालिटी मिल जाएगी फ्रंट कैमरे की। तो अब बात करेंगे बेंचमार्क स्कोर्स की। सबसे पहले एन टू बेंचमार्किंग की बात करेंगे। अपडेट के बाद में टेस्ट को परफॉर्म कर लिया है, जो स्कोर निकल कर आया है वो five lakh ninety four thousand के करीब देखने को मिलता है। पिछले अपडेट की तरह एकदम आपको सेम स्कोर मिलेगा। हालांकि आपको out of the box Realme 12 plus 5G के अंदर सिक्स लाख प्लस का स्कोर देखने को मिला था, लेकिन ये पहले अपडेट के बाद में ही इसे आपको डाउनग्रेड देखने का मिल गया है। ये रहा गीक बेंच स्कोर आपके सामने। सिंगल कोर के अंदर 965 का, मल्टी कोर के अंदर 2364 का जो स्कोर है वो मिलेगा। पिछले अपडेट से थोड़ा सा इंप्रूव करा गया है। आपको सीपीयू थ्रोटल भी इस अपडेट के बाद में बढ़िया मिल जाएगा, कोई भी इशू देखने को नहीं मिलता। 90% की मैक्स परफॉर्मेंस इसकी निकल कर आई है।
बैटरी ड्रेनिंग के बारे में बात करें तो इस अपडेट के बाद में आपको बैटरी ड्रेनिंग फाइनली अब देखने को नहीं मिलता है। पिछले अपडेट के अंदर हमको बग देखने को मिल गया था, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग इस फोन के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल रहा था, लेकिन फाइनली इस अपडेट के अंदर बैटरी ड्रेनिंग को बहुत हद तक फिक्स भी कर दिया है। और जहाँ तक चार्जिंग स्पीड की बात रही, पिछले अपडेट के अंदर चार्जिंग का भी प्रॉब्लम देखने को मिला था। जितना मैंने नोटिस किया है मल्टीपल टाइम्स फ़ोन को मैंने यहाँ पर चार्ज किया, तो मुझे तो ऐसा जब कोई चार्जिंग इशू लग नहीं रहा है। लेकिन हो सकता है अगर आप फ़ोन ज़्यादा आपका हीट हो जाए तो आपको स्लो चार्जिंग मिले, लेकिन अगर आपका फ़ोन कूल डाउन है तो मेरे हिसाब से आपका पास चार्जिंग स्पीड पहले की तरह ही बढ़िया देखने को मिल गई है। अब पिछले अपडेट के अंदर हमको नेटवर्क का बग देखने को मिला था, जो कि इस अपडेट के अंदर फिक्स हो चुका है। प्लस आपको यहाँ पर जो हीटिंग इशू है वो भी पिछले अपडेट के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा था, वो भी अब बहुत हद तक कम हो चुका है। हालांकि आप टेम्परेचर अपने एरिया का थोड़ा से बढ़ रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हो, बट फिर भी आपको यहाँ पर फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो इतना ओवर हीट देखने को नहीं मिल रहा, एकदम बढ़िया टेम्परेचर मेंटेन करके फ़ोन अब रख रहा है। बग्स के बारे में बात करें कि इस अपडेट के बाद में क्या क्या बग देखने को मिलेंगे, तो फाइनली अब आपको इस फ़ोन के अंदर भी फोर के वीडियो लैग का जो बग है वो देखने को मिल चुका है। तो अगर अब आप यूट्यूब पर या फिर कहीं पर भी फोर के कंटेंट को वॉच करने की कोशिश करोगे तो आपको आपको इस तरीके का लैग अपने फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। और इनफैक्ट वीडियो ही नहीं, अगर आप नोटिफिकेशन पैनल भी अगर खींच दोगे तो आपको यहाँ पर आप लैग मिलेगा। इसके अलावा एक बग आपको और यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि इस फ़ोन के ही अंदर नहीं, जितने भी फ़ोनों के अंदर realme UI 5.0 है उन सभी फ़ोनों के अंदर हमको ये बग देखने को मिला है। अगर आपके फ़ोन को आप रिस्टार्ट पर डालते हो तो आपका फ़ोन यहाँ पर दो से ढाई मिनट ले लेता है रिस्टार्ट होने के लिए। तो ये बग आपको इस फ़ोन के अंदर फिलहाल देखने को मिलता है। चलो अब बात करी जाएगी गेमिंग की, और गेमिंग के लिए हम ऑब्वियसली इधर कंसिडर करने वाले हमारे favourite game B G M I को। जो ग्राफिक्स है वो आपको यहाँ पर smooth plus extreme, balance plus ultra, H D plus ultra और H D R plus ultra same graphics मिलती है, ना ही नाइन्टी एफ प्लस मिला है, ना ही ग्राफिक्स यहाँ पर इंप्रूव हुए है। लेकिन परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो आपके साथ में आगे टी डी एम का गेम प्ले शेयर किया है, उसको सबसे पहले आप जाके चेकआउट करो। वहाँ पर बैटरी के बारे में भी आपको मैंने बताया है। तो चलो टी डी एम के मैच को स्टार्ट करने से पहले बैटरी के बारे में बात करें तो 59% की जो बैटरी है वो आपको स्टार्टिंग के अंदर देखने को मिलती है। चलो मैच एंड होने के बाद में देखेंगे कितने परसेंट का ड्रॉप मिलता है।
Responsibly.
First point for the red.
ऐसा मत करो मेरी जान।
No mercy! Target down! Enemy down!
Watch out!
Cover me! Clear! Enemy down! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Doesn't have a lot of time left. Watch out!
तो मैच को हमने जीत लिया है और मैच भी एंड हो चुका है। तो चलो यहाँ पर बैटरी के बारे में बात करें तो 58% की है, यानी कि आपको यहाँ पर बहुत ही बढ़िया बैटरी बैकअप इस अपडेट के बाद में देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि आपने टी का गेम प्ले देखा तो आपने देख लिया होगा कि भाई 50 टू 40 एफपीएस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। 60 एफपीएस तो एक समय पर भी पूरे तरीके से देखने को नहीं मिले। तो अगर आप एक गेमर यूज़र हो, अगर आप बीजीएमआई खेलते हो तो इस अपडेट से एकदम दूर रहना, बहुत ज़्यादा इस अपडेट के अंदर आपको लैग देखने को मिल जाएगा अपने फ़ोन के अंदर। फाइनली बात करें इस अपडेट के कंक्लूजन के बारे में कि इस अपडेट को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना चाहिए नहीं करना चाहिए, कैसा अपडेट आपको ये मिलेगा। तो देखो अगर आपने पिछला अपडेट इसके अंदर कर लिया था तो आपको ये अपडेट बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि पिछले अपडेट के अंदर कुछ बग्स मिले थे लिटिल लिटिल, वो यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। लेकिन अगर आपने फ़ोन अभी अभी परचेस किया है और out of the box software को यूज़ कर रहे हो तो आपके लिए रिकमेंडेड ये रहेगा कि आप फुल्ली जो है out of the box software पर रहो, तब आपको यहाँ पर बग्स के बारे में ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। अदरवाइज अगर आप एक बार अपडेट कर लेते हो तो अगले अपडेट के अंदर एक बग फिक्स होगा, फिर और भी कोई बग आएगा, ये प्रॉब्लम आपको मिलता रहेगा। तो अगर आपने पिछले अपडेट कर लिया था तो ये आपके लिए अपडेट रिकमेंडेड है, बिकॉज ज़रूर से कुछ फिक्सेशन हमको यहाँ पर मिल जाएगा। लेकिन out of the box software पर रन कर रहे हो तो इस अपडेट को आप मत करना। तो पूरा अपडेट रिव्यू मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है। बाकी ये अपडेट आपको पिछले अपडेट से तो इंप्रूव देखने को ही मिल जाए। कुछ बग्स पिछले अपडेट के अंदर देखने को मिले थे जो यहाँ पर realme ने फिक्स कर दिया है, लेकिन कैमरे के अंदर स्किन टोन और भी इस ऑप्टिमाइज होना बाकी है। देखते हैं अगले अपडेट के अंदर वो फिक्स होगा या फिर नहीं होगा। बाकी अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को भी आप लाइक कर सकते हो। चलो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।